कुल मिला के सभी बीमारियों का सिर्फ एक जड़ है डाइजेशन। अगर आपका डाइजेशन सही है ना तो सब चीज़ें पचा ले जाएंगे और म्यूकस भी नहीं बनेगा। लेकिन आपका डाइजेशन अगर वीक है तो आपको म्यूकस बार बार बनेगा। और वही डाइजेशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए होता है अदरक का जूस। कोई इसमें राज नहीं है, कोई इसमें मतलब इतनी मतलब छुपा हुआ कुछ भी ऐसी बात नहीं है कि आपको समझ में ना आए, सब कुछ समझ में आता है। एलोपैथ को थोड़ा सा कम कर दीजिए, एक बार अदरक वाला पानी और घर का बना हुआ शुद्ध खाना, उसी पे डिपेंडेंट रहिए। बाहर के पैकेट वाली चीज़ें बंद करिए, गलत आदतों को छोड़िए। आप अगर केले खाते हैं, कोई फ्रूट्स खाते हैं, एप्पल खाते हैं, तो उसमें क्या करते हैं कि चाट मसाला छिड़क देते हैं। और आज केला चाट मसाला लगा के खा लिए, कल खांसी होने लगा तो कहते हैं कि केला खा लिए थे तो खांसी हो गया है। केला से खांसी नहीं हुआ है सर, केला से खांसी नहीं हुआ है फ्रेंड्स, खांसी हुआ है उस प्रिजर्वेटिव वाले चाट मसाला से। उस चाट मसाला में इतना हाई लेवल पे प्रिजर्वेटिव पड़ा रहता है कि उसको अगर खाओ तो या तो स्किन पे खुजली होती है या तो गले में म्यूकस बनता है। अच्छा, एक बात और समझ लीजिए कि म्यूकस ही एकमात्र ऐसा दुश्मन है हमारी बॉडी का। जब फोड़ा होता है तो पस बनता है। वो पस क्या है? वाइट कलर का, जस्ट लाइक पोटा, जो हमारे गले में कफ बनता है, जो हमारे नाकों में से निकलता है, बहता है, जो हमारे आंखों में से निकलता है, जो हमारे पिंपल्स में से निकलता है। सिर्फ एक कान ही है जिसमें से जो वैक्स निकलता है उसका कलर दूसरा होता है, लेकिन चाहे पोटा हो, चाहे पिंपल्स हो, चाहे फोड़ा हो, चाहे कफ हो, चाहे आंखों का कीचड़ हो, सबका कलर एक जैसा होता है। गौर करिएगा।
Hi friends, most welcome to our channel Mohiveeru blog. दोनों बच्चों को मैं स्कूल पहुंचा दी हूं और आज है फाइव सितंबर, Happy Teacher's Day आप सभी लोगों को, क्योंकि मेरी वीडियो जो फैमिली देखती है वो सभी टीचर्स ही हैं अपने बच्चों के लिए। उनकी लाइफ में सबसे पहले वही टीचर्स बन के आए हैं, तो Happy Teacher's Day.
और ये सारा क्या है? म्यूकस, पोटा, कफ। इसको ख़त्म करने के लिए, जड़ से ख़त्म करने के लिए अदरक का पानी है बस, और कुछ नहीं है, कोई राज नहीं है इसमें। मैं आपको कोई महंगा ट्रीटमेंट नहीं बता रही हूँ, नेचुरल ट्रीटमेंट है ये। करके देखिए, करके देखिए एक बार, विश्वास मानिए, करके देखिए, आपका लाइफ एकदम हेल्दी हो जाएगा। फिर आप दोबारा पलट के पैकेट की चीज़ों को ध्यान भी नहीं देंगे, देखेंगे भी नहीं कि मुझे नहीं खाना है पैकेट की चीज़ें, मुझे नहीं खाना है पैकेट की चीज़ें, मैं उससे अनहेल्दी हो रही थी, अनहेल्दी हो रहा था, मेरे बच्चे अनहेल्दी हो रहे थे। मैं उनको अच्छी चीज़ें खिलाऊंगी अपने हाथ का बना के। आप अपने हाथ से जो मर्जी आए लड्डू, पेड़ा, चमचम, केला, बर्फ़ी, जो मर्जी है बना के खिलाइए, जितनी मर्जी है बना के खिलाइए, घर का बना खिलाइए। घर का नहीं बना पाते हैं तो हलवाई का बना हुआ खिलाइए, मिठाई की दुकान से, लेकिन वो भी ऐसा मिठाई जो एक से दो दिन, तीन दिन, चार दिन बस इतना ही बासी हो, चल जाएगा वो भी। Nothing then something is better. आप अगर बच्चों को नम चिप्स वगैरह देना चाहते हैं तो चिप्स मत मत दीजिए, आप उन्हें समोसा ही दे दीजिए, लेकिन वो भी हलवाई के दुकान का बना या फिर अपने हाथ का बना लीजिए। अपने हाथ से नहीं बन पाता है तो बाहर का खिलाइए, लेकिन प्रिजर्वेटिव वाली चीज़ें मत दीजिए। जो खाने की चीज़ें प्रोसेस्ड है, जैसे केक है, वो भी अपने हाथ से बनाइए, खिलाइए। रेडीमेड उसका मिक्सचर मत लाइए, अपने हाथ से घर पे रेडीमेड मत बनाइए, वो रेडीमेड चीज़ों को छोड़िए, अपने हाथ से खुद सूजी, आटा, मैदा, बेसन जो लेना है लीजिए और उसको अपने हिसाब से बनाइए केक, वो खिलाइए, वो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, कफ तो नहीं बनेगा उससे। कि हम लोग के ज़माने में इतना धांधली नहीं था, हम लोग कभी इतना बाजार का खरीद के खाते ही नहीं थे। अदरक के पानी के साथ साथ आपको थोड़ा सा प्रिकॉशन रखना है। प्रिकॉशन किस चीज़ का? कि आपको पैकेट की चीज़ें नहीं खानी है, बच्चों को पैकेट की चीज़ें नहीं देनी है। अगर आप लोग ऐसा कर सकते हैं ना तो आप लोग जल्दी ठीक होंगे और बच्चे भी जल्दी ठीक होंगे। जैसे कि चॉकलेट, बिस्किट, टॉफ़ी, नमकीन ये सब नहीं देनी है। जो मैदे, रिफाइंड चीनी, चीनी बल्कि रिफाइंड शुगर, जो वाइट वाला शुगर होता है ना वो तो सबसे ज़्यादा डेंजरस है। और ये चॉकलेट वगैरह तो बिल्कुल बंद कर दीजिए बच्चों का। मैं नहीं चाहती कि किसी का भी बच्चा बीमार पड़े। जिस दिन आप गौर करिएगा कि जिस दिन आपके बच्चे केक खा लेते हैं उसके अगले दिन उनको कफ ज़्यादा बनती है। आप एक बार गौर करिए कि जिस दिन बच्चा चॉकलेट खाता है उसके अगले दिन उसको कफ ज़्यादा बनती है। जिस दिन बच्चा पैकेट वाला चिप्स खा लेता है वो छींकना ज़्यादा कर देता है। जिस दिन बच्चा जो है तो बिस्किट खा लेता है मैदे वाला, चाहे कोई भी क्रीम बिस्किट हो, चाहे ओरियो हो, चाहे चोरियो हो, तो उस दिन उसके अगले दिन से उसके पेट में गड़बड़ी या फिर लूज मोशन या फिर कफ ज़्यादा बनता है या फिर छींकने लगता है या फिर खांसने लगता है या फिर गले में खराश, कुछ ना कुछ ऐसा होता है जो म्यूकस उसके कान में, नाक में, आँख में, मुंह में, गले में कहीं ना कहीं बनने लगता है। तो अदरक वाला पानी अगर दे रहे हैं तो उसके साथ ये विश्वास मानिएगा कि पंद्रह दिन के लिए फिजूल की चीज़ें खिलाने से अच्छा है दाल, चावल, रोटी, सब्जी, वेज, नॉन वेज जो खाते हैं घर का बना खाइएगा और खिलाइएगा बच्चों को, तभी आपको बेनिफिट पता चलेगा कि अदरक के पानी का क्या बेनिफिट है।
मैं झूठ बोल के मुझे क्या मिलेगा? मुझे यूट्यूब पे धकाधक इतना वीडियो नहीं डालना है कि मेरे पास पैसा है, मेरा इनकम बने। इनकम से मतलब नहीं है। यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है ना जिस पे अपना दुख दर्द भी शेयर करते हैं तो काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। मैंने सब कुछ शेयर करती हूँ मैं डेली लाइफ का, और मैं ये चीज़ इसलिए शेयर कर रही हूँ कि मैं अगर अपने बच्चों को हेल्दी रख रही हूँ तो प्लीज़ एक बार विश्वास मानिए और मेरी बात को ध्यान से समझिए कि कहाँ पे गलती कर रहे हैं आप लोग। उस गलतियों को कम करिए। फिजूल खर्ची पैकेट की चीज़ों पे मत करिए। अगर आपको बच्चों को खिलाना ही है तो घर पे बना के खिलाइए। प्रिजर्वेटिव वाली चीज़ें बंद करिए, पैकेट की चीज़ें बंद करिए, प्लीज़ बंद करिए, क्योंकि प्रिजर्वेटिव की चीज़ें बहुत डेंजरस है। अभी तो छींकना खांसना केवल हो रहा है ना, आगे चल के वही छींकना खांसी कंट्रोल से बाहर हो जाता है और जो अस्थमा का रूप ले लेता है।
Teacher's day पे एक गिफ्ट देना चाहती हूँ आपको, आपके परिवार को, आपके बच्चों को और जो ये मेरी वीडियो देख रहा है उन सभी लोगों को। और गिफ्ट यही है फ्रेंड्स कि प्लीज़ फिजूल खर्ची अगर करते हैं तो पैकेट वाली चीज़ों पे मत कीजिए। आप जो खिलाना है प्योर खिलाइए अपने बच्चों को। पैकेट की चीज़ें बंद करिए, प्रोसेस्ड फूड बंद करिए, प्रिजर्वेटिव वाली चीज़ें बंद करिए। जो पैकेट के चिप्स होते हैं, चॉकलेट होते हैं, बिस्किट होते हैं, नमकीन होते हैं, वो सारी चीज़ें बंद करिए। ताज़ा खाइए, घर का बना हुआ खाइए और बेनिफिट देने वाली चीज़ें खाइए। फ्रूट्स खाइए, वेजिटेबल्स खाइए, घर का बना खाना खाइए, शुद्ध चीज़ें खाइए।